कोरोना वायरस से बचाव को लेकर लॉकडाउन थ्री के तहत आगामी 17 मई तक पूरे देश में लॉकडाउन की घोषणा होते ही पुलिस प्रशासन, स्वास्थ्य विभाग और प्रखंड कार्यालय के अधिकारीगण पूरी तरह से कमर कसते हुए लॉकडाउन की सख्ती से पालन कराने की तैयारी में जुट गए हैं। इसी कड़ी में थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि लॉकडाउन के तीसरे चरण में अन्य राज्यों में फंसे प्रवासी मजदूरों को bihar सरकार के द्वारा विभिन्न साधनों से अपने राज्य में लाया जा रहा है। सुरक्षा की दृष्टि को देखते हुए उच्च अधिकारियों के निर्देश पर नोडल पदाधिकारी सह amarpur सीओ सुनील कुमार शाह के नेतृत्व में क्वारंटीन सेंटर के लिए क्षेत्र के करीब दर्जनों स्कूलों का चयन किया गया है, जहां क्वारंटीन सेंटर बनाई जाएगी। उन्होंने बताया कि बाहर से आने वाले प्रवासी मजदूरों को जांच के बाद इन सेंटरों में 21 दिनों तक रखा जाएगा। उन्होंने बताया हजार बेड की क्वारंटीन सेंटर के अलावे 200 बेड वाली हेल्थ सेंटर बनाई गई है, जिसमें क्वारंटीन सेंटर में रह रहे लोगों की तबीयत खराब होने पर उन्हें स्वास्थ्य केंद्र में रखा जाएगा। इसके अलावा एक आपदा केंद्र का भी निर्माण किया जाएगा, जहां से सेंटरों की देखरेख की जाएगी। इन सेंटरों पर स्वास्थ्यकर्मी, पुलिस प्रशासन एवं अंचल अधिकारियों के अलावा किसी भी लोगों की प्रवेश पर पूर्ण रूपेण प्रतिबंध लगाया गया है। amarpur प्रखंड के विभिन्न राज्यों में लगभग साढ़े दस हजार मजदूर फंसे हुए हैं, जिन्हें amarpur लाने के लिए bihar सरकार पूरी तत्परता से कार्य कर रही है। मौके पर क्षेत्र के कठेल मध्य विद्यालय एवं पंचायत भवन का शनिवार के दिन banka से आए उच्च अधिकारियों ने निरीक्षण किया। झारखंड के गोड्डा जिला में कोरोना का पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद झारखंड से सटे बॉर्डर पर banka जिला की पुलिस ने मुस्तैदी बढ़ा दी है। बॉर्डर से सटे panjwara स्थित चेक पोस्ट के पास दोनों ओर पड़े खाली जगहों पर बांस से बैरिकेडिंग कर दी गई है और मौसम को ध्यान में रखते हुए अधिकारियों के लिए अस्थायी टेंट बनाया गया है। वहीं बॉर्डर चेक पोस्ट पर अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट पर प्रस्थान करने वाले लोगों की प्रपत्र तैयार की जा रही है और एंट्री के बाद लोगों की स्वास्थ्य जांच के बाद ही लोगों को जिले की सीमा में प्रवेश की अनुमति दी जा रही है। साथ ही आवश्यक सेवाओं से जुड़े वाहनों की भी जांच की जा रही है। मौके पर मजिस्ट्रेट अखलाकुर रहमान, सतीश कुमार, एसआई राकेश रंजन और स्वास्थ्य विभाग की टीम तैनात रही। banka के amarpur थाना क्षेत्र के तारडी गांव में शनिवार के दिन amarpur स्थित क्वारंटीन सेंटर जाने की बजाय एक युवक अपने गांव तारडी पहुंच गया। युवक की जाने की सूचना मिलते ही गांव में अफरा तफरी का माहौल बन गया। मौके की नजाकत को समझते हुए वार्ड सदस्य राजकुमार यादव ने मामले की सूचना amarpur थाने में दी। सूचना मिलते ही amarpur थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव पुलिस बलों के साथ तारडी गांव पहुंचकर युवक को समझाते हुए वापस amarpur स्थित आदर्श बालिका उच्च विद्यालय में क्वारंटीन सेंटर पर लाया गया। मौके पर वार्ड सदस्य राजकुमार यादव ने बताया कि युवक bihar के गया जिले में नौकरी करता था, जहां से छिपते छिपाते amarpur पहुंच गया। amarpur पहुंचते ही युवक ने पहले स्थानीय रेफरल अस्पताल पहुंचकर अपना स्वास्थ्य परीक्षण कराया।
जहां डॉक्टरों ने युवक का स्वास्थ्य परीक्षण करते हुए चौदह दिनों के लिए amarpur आदर्श बालिका उच्च विद्यालय में क्वारंटीन में रहने की सलाह दी, लेकिन युवक मौका पाकर अपने गांव टारडी पहुंच गया। वहीं युवा कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष सह समाज सेवी बलराम यादव ने बताया कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए पूरे देश में लॉकडाउन लगाया गया है, जिसकी शत प्रतिशत पालन कराने को लेकर स्वयं कार्यकर्ताओं के साथ ग्रामीण क्षेत्रों की मॉनिटरिंग करते हुए सोशल डिस्टेंस का पालन करने के लिए आम लोगों को जागरूक कर रहे हैं। वार्ड सदस्य समेत अन्य जनप्रतिनिधि व ग्रामीण पूरी एकजुटता के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आम लोगों को जागरूक कर रहे हैं। मौके पर वार्ड सदस्य ने सभी ग्रामीणों को लॉकडाउन का पालन करने की अपील करते हुए सोशल डिस्टेंस का पालन करने की अपील की।